नमस्कार दोस्तों, आज की जो वीडियो होने वाली है बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग और ख़ास होने वाली है, क्योंकि टाटा सफारी और हैरियर के यहाँ पे बुकिंग्स है वो शुरू हो गई हैं। गाड़ी के अंदर ईवी भी आने वाली है, कितने price के अंदर ये गाड़ी आने वाली है, कब लॉन्च होने वाली है, क्योंकि बुकिंग्स है इसकी शुरू हो चुकी है और सारा कुछ बात करने वाले इसी वीडियो के अंदर। तो प्लीज़ वीडियो के एंड तक बने रहना, बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग वीडियो के हम अंदर बात करने वाले हैं। क्या कुछ आपको फीचर्स हैं वो देखने के लिए मिलने वाले हैं, सारा कुछ बात करने वाले हैं इसी वीडियो के अंदर। चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करें तो गाड़ी की बुकिंग्स है वो शुरू हो चुकी हैं, हैरियर एंड सफारी दोनों की ही। यहाँ पे इलेक्ट्रिक वर्जन भी गाड़ी के लॉन्च होने आपको पता है, तो सभी की यहाँ पे बुकिंग्स है वो शुरू हो चुकी है। अगर गाड़ी के हम प्राइसिंग की बात करें तो बुकिंग अमाउंट कितना देना पड़ रहा है भाई गाड़ी का, तो बुकिंग अमाउंट यहाँ पे दोनों गाड़ियों के अलग अलग देखने के लिए मिलेंगे आपको। अगर आपको बुकिंग करानी है तो इक्कीस हज़ार रुपये हैरियर के हैं, अगर सफारी बुक करानी है तो आपको पच्चीस हज़ार गाड़ी के जो देने पड़ेंगे यहाँ पे बुकिंग कराने के लिए। अब ये बुकिंग यहाँ पे ऑफिशियली नहीं है, अभी अनऑफिशियली गाड़ी की जो बुकिंग्स है वो शुरू करी जा रही हैं, क्योंकि अभी पता है थोड़े ही दिन के अंदर जब बुकिंग कंपनी वाले शुरू कर देते हैं, यानी थोड़े दिन के अंदर ही आपको गाड़ियों की जो बुकिंग है वो आपको ऑफिशियली देखने के लिए मिल जाती है। तो अनऑफिशियली करने का मतलब यही है कि गाड़ी जल्दी ही इसी साल के एंड तक लॉन्च होने वाली है। तो गाड़ी के अंदर आपको क्या कुछ देखने के लिए मिल रहा है, सबसे पहले तो वो बात करते हैं हम, यानी इंजन परफॉर्मेंस क्या है हमारी हैरियर एंड सफारी दोनों की। तो यहाँ पे हैरियर और सफारी के अंदर दोनों के अंदर आपको देखने के लिए मिलेगा टू लीटर का यहाँ पे डीजल इंजन है वो आपको देखने के लिए मिलेगा। साथ ही साथ आपको 1.5 लीटर का यहाँ पे टर्बो पेट्रोल इंजन है वो देखने के लिए मिलने वाला है। ये परफॉर्मेंस कितनी है, यानी गाड़ी के अंदर कितनी पावर है वो वो देने वाला है। तो अगर बात करें हम डीजल इंजन की, तो यहाँ पे यहाँ पे 170 PS और 350 Nm का यहाँ पे पीक टॉर्क है वो देखने के लिए आपको मिलने वाला है। ये आपको सिक्स स्पीड मैनुअल और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन दोनों के अंदर ही देखने के लिए मिलेगा। साथ ही साथ इस गाड़ी का जो 1.5 लीटर का टर्बो पेट्रोल इंजन है वो भी यहाँ पे रखा गया है, ताकि गाड़ी की जो सेल्स है और ज़्यादा बूस्ट हो। और गाड़ी के यहाँ पे ये भी लीक सही है कि जो आपको 1.5 लीटर का पेट्रोल के अंदर देखने के लिए मिलेगा, उनके अंदर आपको फोर बाई फोर का ऑप्शन भी देखने के लिए मिलेगा, जो कि सफारी के लिए लोग बहुत डिमांड कर रहे थे कि फोर बाई फोर कब आएगा, तो वो भी आपको पेट्रोल इंजन के अंदर देखने के लिए मिल जाएगा। चलिए बात करते हैं कुछ और इंटरेस्टिंग चीज़ों की गाड़ी के बारे में। अगर बात करें हम गाड़ी के फ्रंट डिज़ाइन के अंदर क्या होने वाला है, हैरियर के अंदर फ्रंट डिज़ाइन आपको पूरा यहाँ पे चेंजेस आपको देखने के लिए मिलेगा, क्योंकि इसका पूरा बम्पर है वो चेंज कर दिया गया है। बम्पर के अंदर आपको फ्रंट में क्या देखने के लिए मिलेगा, एलईडी डीआरएल्स आपको देखने के लिए मिलेंगे। अगर आप कनेक्टेड वाले देखने के लिए मिलेंगे, जो ईवी के जैसे नेक्सॉन के अंदर ईवी के अंदर आया है, तो वही आपको ईवी के अंदर भी देखने के लिए मिलेगा। हैरियर के अंदर पूरा कनेक्टेड, सफारी के अंदर भी कनेक्टेड, तो ये डीआरएल्स आपको देखने के लिए मिलने वाले हैं। अगर बात करें नीचे की तरफ, आपको यहाँ पे हेडलाइट्स और फॉग लाइट का जो सेटअप है वो देखने के लिए मिल जाएगा। एलईडीज़ के अंदर ये आपको देखने के लिए मिलेगा। साथ ही साथ आपको 360 डिग्री कैमरा का सेटअप है वो देखने के लिए मिल जाएगा। और गाड़ी के अंदर आपको एडास जैसा फीचर है वो देखने के लिए मिल जाएगा। फ्रंट में आपको पार्किंग सेंसर है वो देखने के लिए मिल जाएगा। इस तरह का जो गाड़ी का लुक है वो फ्रंट का रहने वाला है।
साइड प्रोफाइल की बात करें तो साइड प्रोफाइल में आपको गाड़ी का इस तरह का जो प्रोफाइल है वो देखने के लिए मिलेगा। साथ ही साथ आपको यहाँ पे 19 इंच के बोले जा रहे हैं आपको अलॉय व्हील का साइज़ है जो हो सकता है, ये कंफर्म नहीं है, 18 या 19 दोनों में से एक ही आपको अलॉय व्हील का साइज़ है वो देखने के लिए मिल जाएगा। साइड में आपको क्लैडिंग है वो देखने के लिए मिल जाएगी और ऊपर की तरफ आपको रूफ रेल्स है वो देखने के लिए मिल जाएगा। यहाँ पे ORVM के अंदर आपको 360 डिग्री कैमरा का जो सेटअप है वो देखने के लिए मिल जाएगा। तो इस तरह का गाड़ी का जो साइड प्रोफाइल है आपको देखने के लिए मिलने वाला है। अगर हम पीछे की तरफ बात करें तो गाड़ी के अंदर आपको क्या कुछ है जो देखने के लिए मिलेगा। देखो आपको कनेक्टेड टेल लैम्प्स है वो देखने के लिए मिलेंगे। नीचे की तरफ आपको थ्री सिक्सटी डिग्री कैमरा का सेटअप है वो देखने के लिए मिलेगा। साथ ही साथ आपको पार्किंग सेंसर है वो देखने के लिए मिलेंगे गाड़ी के अंदर। और लास्ट में आपको नीचे की तरफ स्किड प्लेट वगैरह वो देखने के लिए मिलने वाली है। और सबसे जो इंटरेस्टिंग चीज़ है वो गाड़ियों के अंदर की तरफ यहाँ पे आपको जो चेंजेस है, बिग चेंजेस है वो आपको देखने के लिए मिलने वाले हैं। क्या कुछ गाड़ी के अंदर जो चेंजेस हैं सबसे ज़्यादा बड़े वो देखने के लिए मिलने वाले हैं, उसी के बारे में बात करते हैं। अगर भाई सबसे पहले बात करें इंटीरियर के अंदर तो आपको बड़ा कुछ चेंज आपको देखने के लिए मिलने वाला है। पूरा ही डैशबोर्ड है वो गाड़ी का अंदर चेंज है वो आपको देखने के लिए मिलने वाला है। सबसे पहले तो इस गाड़ी के अंदर आपको बड़ा इंफोटेनमेंट देखने के लिए मिलेगा जो लगभग 12 से 13 इंच के अंदर आपको इंफोटेनमेंट सिस्टम वो देखने के लिए मिलेगा। साथ ही साथ इस गाड़ी का जो डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है वो आपको बड़ा देखने के लिए मिलेगा। लगभग वही साइज़ आपको देखने के लिए मिलेगा जो आपको इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर है जो आपको इंफोटेनमेंट देखने के लिए मिलने वाला है। मतलब 12 से 13 इंच का आपको बड़ा इंफोटेनमेंट देखने के लिए मिलेगा। आपको डिजिटल इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर भी वही साइज़ का आपको देखने के लिए मिलने वाला है। साथ ही साथ इसके जो स्टीयरिंग व्हील है वो आपको देखने के लिए लग रहा होगा फोर स्पोक स्टीयरिंग व्हील है ये गाड़ी के अंदर देखने के लिए मिलने वाला है। तो स्टीयरिंग व्हील इसका आपको एलिमिनेटेड लोगों के साथ में आपको देखने के लिए मिलेगा। इस गाड़ी के अंदर आपको ऑटोमेटिक यहाँ पे एसी कंट्रोल्स है वो देखने के लिए मिलेंगे। डुअल जोन एसी है आपको गाड़ी के अंदर देखने के लिए मिलेगा। चाहे सफारी हैरियर दोनों के अंदर ये चीज़ें आपको देखने के लिए मिलेंगे। इको स्पोर्ट सिटी ये मोड आपको डायल देखने के लिए मिलने वाला है। साथ ही साथ इस गाड़ी के अंदर आपको ऑटोमेटिक और मैनुअल दोनों ही ट्रांसमिशन है वो आपको देखने के लिए मिलेगा। इंटीरियर के अंदर जो बड़ा चेंजेस आपको देखने के लिए मिलेगा वो आपको सॉफ्ट टच के साथ आपको लेदर फिनिश के साथ यहाँ पे डैशबोर्ड है आपको गाड़ी का देखने के लिए मिलने वाला है। एसी के जितने भी कंट्रोल्स होंगे आपको यहाँ पे टच के अंदर देखने के लिए मिल जाएंगे और साथ ही साथ आपको टॉगल भी दे दिया जाएगा जिससे आप अपने कंट्रोल्स है जो फ़ैन वगैरह की वो चीज़ें आप कर सकते हो। तो इस तरह का जो डैशबोर्ड है वो गाड़ी का होने वाला है। डैशबोर्ड ये ऑसम तब बन जाता है तब आपकी गाड़ी नाइट के अंदर होती है। क्यों होती है? तो गाड़ी के अंदर आपको जी एम्बियंस लाइटिंग है वो देखने के लिए मिलती है। इस गाड़ी के अंदर एम्बियंस लाइटिंग थोड़ी अलग तरीके से यूज़ करी गई है। तो एम्बियंस लाइट है आप देख सकते हो, एम्बियंस लाइट है आपको रूफ की तरफ यहाँ पर देखने के लिए मिलने वाली है। साथ ही साथ रूफ की बात करो तो आपको पैनोरामिक सनरूफ है वो गाड़ी के अंदर आपको देखने के लिए मिल जाएगा। तो इस तरह की एम्बियंस लाइटिंग है वो गाड़ी के अंदर देखने के लिए मिलेंगी। इस तरह का जो आपके गाड़ी के अंदर पूरा देखने के लिए मिलेगा एम्बियंस लाइटिंग तो बहुत ही ज़्यादा औसम है जो गाड़ी लगने वाली है। तो अंदर की तरफ से तो गाड़ी का देखने में मज़ा ही आ जाएंगे। रियर सीट की बात करें तो गाड़ी के अंदर आपको एंटरटेनमेंट के लिए कुछ मिल सकता है सफारी की तरफ से, अभी कंफर्म नहीं है लेकिन मिल सकता है आपको एंटरटेनमेंट के लिए कुछ। ईवी के अंदर आपको आर्काइव वगैरह का सपोर्ट देखने के लिए मिल जाएगा, जिसमें आप गाड़ी के अंदर ही आपको ऐप्स वगैरह कुछ भी है जो चीज़ें हैं वो डाउनलोड वगैरह कर सकते हो। और रियर में आपको एसी वेंट्स वगैरह वो सारा कुछ चीज़ें हैं जो देखने के लिए मिल जाएंगी। फ्रंट में जो दो सीटें होंगी वो आपको प्रॉपर वेंटिलेटेड सीट्स है वो देखने के लिए मिलेंगी। दोनों सीट्स आपको हाइट एडजस्टेबल मिलेंगी और साथ ही साथ आप आगे पीछे वगैरह भी ये कर सकते हो, तो वो आपको इलेक्ट्रॉनिक ही देखने के लिए मिलने वाली हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं जो आपको हैरियर एंड सफारी दोनों गाड़ियों के अंदर देखने के लिए मिलने वाली है। अगर कुछ फीचर्स, एडवांस फीचर्स की बात करें तो गाड़ी के अंदर आपको वही वेंटिलेटेड सीट्स आपको देखने के लिए मिलेंगी, पैनारोमिक सनरूफ है वो देखने के लिए मिलेगा, एडास है गाड़ी के अंदर देखने के लिए मिलेगा, जिसमें सारी चीज़ें जो गाड़ी के अंदर देखने के लिए मिलने वाली है। बाकी इनका जो बुकिंग price है इक्कीस हज़ार हैरियर का और सफारी का पच्चीस हज़ार आप दे के यहाँ पे अनऑफिशियली अपनी गाड़ी की जो बुकिंग है करा सकते हो, क्योंकि इन गाड़ियों की जो वेटिंग पीरियड है बहुत ज़्यादा जाने वाली है। तो अभी अगर आप बुकिंग कराना चाहते हो तो अभी आप करा सकते हो बुकिंग जाके। तो यही है गाइस कुछ आज की वीडियो में। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। आप इस यूट्यूब चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। बाकी हम मिलेंगे आपसे एक और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ में। ओके, टाटा, बाय बाय, जय हिंद।